दोस्तों बात करने वाले हैं स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा जो है वेरियस पोस्ट पे ग्रुप सी और बी की वैकेंसी निकाली गई है। दसवीं पास है तो भी फॉर्म भर सकते हैं, अगर आपने बारहवीं पास किए तो भी फॉर्म आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वेरियस पोस्ट पे वैकेंसी निकाली गई है। DGHS यानी Directorate General of Health Service जो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जो है ये वैकेंसी निकाली गई है Ministry of Health and Family Welfare के द्वारा। तो इसमें देख सकते हैं इतने तरह के पदों पे वैकेंसी निकाली गई है। हम बात करें इसमें कई तरह के अलग अलग पोस्ट हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इतने तरह की वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई। इसमें कुक की वैकेंसी जो सिर्फ दसवीं पास पे है, इसके बाद असिस्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट के पोस्ट है, इसके बाद से किचन असिस्टेंट की वैकेंसी है जिसमें मैट्रिक पास बोला गया, इसके बाद से मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की वैकेंसी है, असिस्टेंट फिजियोथेरेपिस्ट जो कि गौरीपुर में है वहां की वैकेंसी। तो अलग अलग ऑफिसेज वाइज भी इन्होंने जो है वैकेंसी को दिखा हुआ। टेलर की वैकेंसी है जो ग्रुप सी टाइप की वैकेंसी मानी गई, टेक्नीशियन, बॉयलर अटेंडेंट, इस तरह के जो है तमाम पदों पे वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। तो आप एक बार फॉर्म भरने से पहले इस नोटिफिकेशन को जरूर पढ़ लेंगे ताकि जो है आपको समझ में आ सके। यहाँ देखिए वार्ड बॉय यानी एच एम टी एस की वैकेंसी निकाली गई जिसकी सिर्फ मैट्रिकुलेशन पास है तो फॉर्म भर सकते हैं। लेबोरेटरी असिस्टेंट की वैकेंसी है, देख रहे ना, तो यहाँ पे सफाई कर्मचारी है, किचन स्टाफ की वैकेंसी है, फार्मासिस्ट कम क्लर्क की वैकेंसी है। इसी तरह से आप देखेंगे तो अकाउंटेंट की वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तो चौसठ तरह के जो है अलग अलग पदों पे वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है, इस तरह से आप देख सकते हैं। इसका जो है आवेदन शुरू है 30 नवंबर 2023 तक फॉर्म को अप्लाई करेंगे और इसका जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम यानी सिलेक्शन प्रोसेस जो है सीबीटी के बेस पे होने वाला है, जो कि सेकेंड वीक ऑफ दिसंबर 2023 में कंडक्ट करे जाएंगे। और यहाँ पे रैंक लिस्ट जो है थर्ड वीक ऑफ दिसंबर में कंडक्ट करे जाएंगे। फोर्थ वीक ऑफ दिसंबर में आपका जो है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मैंने ओवरऑल जानकारी आपको दिया है। फॉर्म भरने से पहले आप एक बार जो है सभी इंफॉर्मेशन को पढ़ेंगे कि आपका जो है क्वालिफिकेशन, एज लिमिट, ये सब क्या है। आइए जानते हैं कैसे फॉर्म को भरना है। तो इस वेबसाइट से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। यहाँ से आप डिटेल एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर सकते हैं। मैं इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, क्लिक करके आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपका जो है नोटिफिकेशन जो है डाउनलोड हो जाएगा। छब्बीस पेज का आप नोटिफिकेशन को पढ़ेंगे। यहाँ जो है आपका दिया गया है कि पद का नाम और यहाँ पे आपको जो है उसका क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया है बगल में। तो इस तरह से आप पढ़ लेंगे। फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा, फिर आपको लॉग इन करना होगा। तो पहले यहाँ पे आपको जो रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको देखिए बोला गया कि अपना फुल नेम लिखिए, फिर यहाँ डेट ऑफ बर्थ का चुनाव करिए। यहाँ से क्लिक करेंगे तो कैलेंडर ओपन होगा। सबसे पहले आपको ईयर को जो है कंफर्म कर लेना है कि आप कौन से ईयर का डेट ऑफ बर्थ है। यहाँ देख सकते हैं ये ईयर आ जाएगा, फिर ईयर मान लीजिए क्लिक कर लेंगे, फिर आपको मंथ आ जाएगा, मंथ के बाद आपको डेट चुनाव कर लेना है। तो ऐसे आप जो है अपना डेट ऑफ बर्थ की चुनाव कर लेंगे। फिर यहाँ पे ईमेल आईडी, फिर दोबारा ईमेल आईडी को कंफर्म करना है। इसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर, दोबारा मोबाइल नंबर को कंफर्म करेंगे। मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ पे कैप्चा कोड भरेंगे, सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पे आपको क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो है लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपको मिल जाता है, आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाता है। आपको यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन मिलता है, प्रोसीड वाले पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका अगला स्टेप आपको आ जाता है। यहाँ पे अपना फादर्स नेम, यहाँ पे अपना मदर्स नेम को लिखेंगे।
इसके वजह से आप नीचे आएंगे, यहाँ आपको जेंडर बताना है कि मेल फीमेल क्या है। यहाँ पे आधार नंबर आपको लिखना है, यहाँ पे मैरिड है कि अनमैरिड है यहाँ पे बताना है। आधार नंबर लिखना कंपलसरी नहीं है, आप देना चाहते तो दीजिए वरना इसे छोड़ सकते हैं। नेशनलिटी आपको बताना है, कैटेगरी बताना है आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले ईडब्ल्यूएस है, उसके बाद से ओबीसी है, फिर एससी है, एसटी है, फिर अनरिजर्व यानी जनरल है। तो अपने अकॉर्डिंग कैटेगरी का चुनाव करेंगे। यहाँ पे सब कैटेगरी आएगा। अगर यहाँ पे आप विकलांग है चालीस परसेंट उससे अबव इसका चुनाव करेंगे, एक्स सर्विसमैन तो इसका, सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट है तो इसका, विकलांग प्लस सेंट्रल गवर्नमेंट इंप्लॉय है तो इसका, नहीं तो नन भी आप चूज कर सकते हैं, इसमें से कोई नहीं है तो। इसके बाद अप्लाइंग फॉर कौन से पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, यहाँ पे वो सभी पोस्ट आपको शो करेंगे। जितने भी यहाँ पे मैंने पोस्ट आपको बताया चौसठ तरह का जो पोस्ट है, यहाँ पे सभी पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है पोस्ट की चुनाव कर लेंगे, जो भी आपका यहाँ पे पोस्ट है। अगर आप बोलेगा तो मैं आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप क्लिक करके जो है सभी इंफॉर्मेशन को इजिली पढ़ सकते हैं और आप जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ आपको डिक्लेयर करना है और यहाँ सेव एंड नेक्स्ट करना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं। अगले स्टेप में आपको करंट एड्रेस यानी मेलिंग एड्रेस आपको बताना है। तो आप यहाँ पे विलेज, अगर आप गांव से भर रहे हैं तो यहाँ विलेज लिखिए, पोस्ट लिखिए और इसी में आप जो है थाना भी लिख सकते हैं। अगर आप जो है शहर में रहते हैं तो शहर के जैसा जो एड्रेस होता है, गली, मकान, फ्लैट, वो उसी के अनुसार यहाँ लिखेंगे। फिर यहाँ पे सिटी लिख देंगे। फिर यहाँ पे जो है राज्य चुनाव करेंगे, किस राज्य से बिलोंग करते हैं, पिन कोड क्या है आपका, वो यहाँ पिन कोड लिख देंगे। अब ये पूछ रहा परमानेंट एड्रेस सेम है करंट एड्रेस की तरह, तो इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा ऊपर, नहीं है तो इसको अनटिक रहने देंगे। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है अलग से मैनुअली लिखना होगा। यहाँ पे आपको जो है एग्जाम सेंटर की चॉइस करनी है। तो यहाँ पे देखिए कितने जगहों पे आपका एग्जाम सेंटर बनाए गए हैं। जैसे यहाँ पे बताए तो बेंगलोर, चंडीगढ़, चेन्नई, दिल्ली, गुवाहाटी, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, रांची। तो आप देख लेंगे अपने अकॉर्डिंग जहां आपको नियरेस्ट लगे उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे बता सकते हैं। यहाँ पटना का जो है ऑप्शन नहीं मिल रहा है एग्जाम सेंटर को लेकर। चलिए करते हैं save and next. Save and next करते हैं। अगले स्टेप में आपका यहाँ पे जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी भरनी है, तो जिस पोस्ट पे आप फॉर्म भरेंगे उसके लिए जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो आपको भरना मैंडेटरी है, वही वाला ऑप्शन यहाँ पे आपको भरने के लिए पूछा जाएगा। अगर आप एक्स्ट्रा कोई क्वालिफिकेशन भरना चाहते हैं तो ऐड का भी ऑप्शन दिया गया, आप ऐड पे क्लिक करके अपना क्वालिफिकेशन को चुनाव करके यहाँ पासिंग ईयर और यहाँ स्ट्रीम और परसेंटेज वगैरह बता सकते हैं। अगर एक्स्ट्रा है तो, नहीं है तो जिस भी पोस्ट पर फॉर्म भरेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे आपको अपना क्वालिफिकेशन को भरना होगा। तो मैं यहाँ पे जो है एमटीएस वाले पोस्ट पे फॉर्म भरा हूँ, तो यहाँ पे देखिए मेरा जो है यहाँ पे आ रहा है कि आप मैट्रिकुलेशन की जानकारी भरिए। तो मैट्रिक जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है मेरा वो मैट्रिक है, तो मैट्रिक का जो है बोर्ड का नाम, पासिंग ईयर, यहाँ पे कब कौन से ईयर में आपने पास किया, ईयर और मंथ दोनों बताना है, स्ट्रीम या सब्जेक्ट, तो सभी सब्जेक्ट को लिख दीजिएगा मैट्रिक में जो भी आपका विषय रहा है, परसेंटेज यहाँ पे लिख दीजिएगा। और कोई क्वालिफिकेशन है तो उसको ऐड करिएगा, नहीं है तो छोड़ के आप सेव एंड नेक्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं। अगले स्टेप में यहाँ पे आपको जो है अपना passport size colour photograph upload करनी है। मैक्सिमम सौ के भी होना चाहिए, उससे कम का आपको अपलोड करना है। ये मैक्सिमम साइज सौ के बी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ सिग्नेचर बोला गया, ये भी सौ के बी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट यानी जो अपना जाति सर्टिफिकेट वो बताएंगे, तो अगर आप जनरल से हैं तो आपको जाति सर्टिफिकेट नहीं लगने वाला है। बाकी सभी कैटेगरी को अपना जाति सर्टिफिकेट यहाँ पे अपलोड करना होगा, तो उसके अकॉर्डिंग देख लेंगे और यहाँ अपलोड कर देंगे। यहाँ पे टेंथ क्लास या उसके इक्विवेलेंट जो सर्टिफिकेट है उसको आप यहाँ पे अटैच करेंगे। यहाँ पे जो ये सर्टिफिकेट्स है ना, ये आपको पीडीएफ या जेपीजी दोनों में से किसी फाइल्स में आप जो है अपलोड कर सकते हैं और मैक्सिमम साइज 200 केबी से कम बोला गया है। अब यहाँ पे आपको जो है सेव एंड नेक्स्ट करना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं, यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म का सारा इन्फॉर्मेशन शो होता है, यानी पेज प्रीव्यू है। आप एक बार सभी जानकारी को वेरीफाई करेंगे, जो भी अपना जानकारी यहाँ पे दिया सब चीज सही है। अगर इसमें कुछ भी मॉडिफाई करना है, या देखिए मॉडिफाई का ऑप्शन है, एडिट का ऑप्शन है, आप एडिट कर लीजिएगा। अगर नहीं कुछ भी गलती है, लग रहा है कि नहीं मैंने सब चीज सही भरा हुआ है, सही से आप क्रॉस चेक कर लीजिएगा, फिर यहाँ सबमिट करिएगा। अगर आपको लग रहा है गलती है तो मॉडिफाई जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में सुधार करने का ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। तो चलिए करते हैं सबमिट। सबमिट करते ही बोल रहा है कि आप सबने चेक कर लिया केयरफुली, क्योंकि फी पेमेंट जमा करने के बाद से आप जो है यहाँ पे चेंज नहीं कर पाएंगे। ओके करेंगे। ओके करते ही यहाँ पे आपको अप्लाई फॉर न्यू पोस्ट, यहाँ पे अगर आप दूसरा पोस्ट पे अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई कर सकते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। देखिए मेरा यहाँ पे जो है फाइनल सबमिट हो चुका है, यहाँ प्रिंट का ऑप्शन मिल रहा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ इसे प्रिंट आउट निकाल लेंगे। अगर आपका एप्लीकेशन फी लगता तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फी जमा करना पड़ता, फिर आपका यहाँ पे जो है प्रिंट का ऑप्शन, ऑप्शन आपको खुल के आता। अगर मान लीजिए आप मल्टीपल पोस्ट पे फॉर्म भरना चाहते हैं तो अलग अलग पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे एमटीएस के लिए अप्लाई किया, अब हम चाह रहे हैं किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई करने वाले कुक के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, कुक हमने यहाँ चुनाव किया और यहाँ पे हम प्रोसीड करेंगे। तो अब हम जो है कुक वाले के लिए यहाँ पे फॉर्म भरना स्टार्ट करना शुरू कर दिए हैं। तो हम यहाँ क्या करेंगे, कुक के लिए यहाँ पे सेव सेव नेक्स्ट करेंगे। अगले स्टेप में यहाँ पे डिक्लेयर बोल रहा है करने के लिए, तो डिक्लेयर यहाँ पे कर लेते हैं हम और यहाँ पे आपको सेव नेक्स्ट करना है। अब वो सारी जानकारी ऑटोमेटिक उठा लेगा। अगर चाहते हैं एग्जाम सेंटर चेंज करना, चेंज भी कर सकते हैं, एड्रेस वगैरह, तो यहाँ पे सेव नेक्स्ट करेंगे। आप उसके लिए क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखिए आपको एक्सपीरियंस मांग रहा है कुक वाले में, तो आपको एक्सपीरियंस भी यहाँ पे ऐड करना होगा क्योंकि ये मैंडेटरी हो जाए हो चुका है। तो ये चीज आपको जो है ऐसे भरना है फॉर्म को। अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी फॉर्म को अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ से अगेन आप होम पे आ जाएंगे तो अब ये आपको जो है होम वाले पेज पे लेकर आ जाएगा इस प्रकार से। अगर मान लीजिए आप दोबारा लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ से लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे, आपको लॉगिन आईडी जो पासवर्ड मिला उसे आप लिख के साइन इन करके आप लॉगिन भी कर सकते हैं। इन द फ्यूचर आपको लग रहा है कि नहीं हम एक और पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तो अप्लाई आप उस तरह से कर सकते हैं। तो हमने फ्रेंड डिस्कस किया स्वास्थ्य एवं पर, परिवार कल्याण मंत्रालय में जो वैकेंसी निकाली गई है उसके लिए आपको कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। फॉर्म भरने से पहले आप लोग एक बार जो है पूरे नोटिफिकेशन को अपने स्तर से जरूर पढ़िएगा, क्वालिफिकेशन को, एज लिमिट को, इसके अलावा कहाँ किस ऑफिस में कितनी वैकेंसी है। यहाँ देखिए कोलकाता में है, रांची में है, क्योंकि इसके संस्था जो है जहां जहां इसके एग्जाम सेंटर है वहीं पे बनाए गए हैं, रांची, कोलकाता, इन सब जगहों पे देख रहे ना, तो यहाँ पे इन्होंने ऑलरेडी ये मेंशन किया हुआ है। तो आप एक बार जरूर चेक करेंगे और सभी इन्फॉर्मेशन को भी आप एक बार जरूर चेक कर लेंगे ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो आगे चल के। I hope आप लोग समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।